इनिंग की पहली गेन का सामना करते हुए उठा के खेल दिया है, गैप में गई और ये बैतरीन चौका बहुत ही अच्छा गैप निकाल रहे हैं आज, बहुत ही सटीक प्लेस्मेंट बले बास का चलिए देखते हैं कि अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी गैप में खेल दिया है, दो रन की कोशिश होगी यहाँ अच्छी रनीं मिट्वीन दे विकेट्स पावर प्ले समाप्त होने के बाद अब फील्ड तो खुल चुकी है, अब इन्हें सिंगल्स और डबल्स की मदद से एक लंबी साजेदारी की कोशिश करनी चाहिए बड़ीया टाइमिंग एक रन असानी से पूरी की जा सकती है और बल्ले बास दो रन का कॉल देते हुए इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंत रन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ चार रन बहतरीन टाइमिंग का प्रदर्शन यहाँ शॉट अलफास कम पड़ जाए इस शॉट का वर्नन करने में ऐसे फॉर्म में खेल रहे है यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म अफ इस लाइफ वाह क्या बात है ओ बैतरीन टाइमिंग और गेन सीमा रखा के पार चार रन बल्ले से निकलते ही अपनी किस्मत लिखवा गई थी यह गेन इनिंग की आखरी बॉल यह रही आपके सामने क्या मैच देखने का अवसर प्राप्त हुआ है आज स्टेडियूम खचाखच बरी हुई और मैच अपने आकरी ओवर तक जाती हुई ओ बैतरीन टाइमिंग और गेन सीमा रिखा के पार चार रन बहुत ही सरल शॉट था यह बल्ले बास का गेन की रफ्तार का पूरा उप्योग करते हुए गेन को पहुचा दिया है बाउंडरी लाइन के उस पार फिल्डिंग में परिवर्तन यह एक ऐसे बल्ले बास हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे फिल्ड लगा रखी थी ऐसी ही शॉट के लिए इस आकरामक फिल्ड के साथ तो बहुत ही सूझभूच और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका यह तो तौफे में दी गई गेन थी और बल्ले बास बिल्कुल भी नहीं चुके दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चका मार देंगे दो रन का कॉल अच्छी रनी मिट्वीन दिविकेट्स गैप में खेल दिया है हाँ और यह चार रन दमदार शॉट जिस तरफ इनोंने मारा है उस तरफ की बाउंडरी बाकी के बाउंडरी के मुकाबले बहुत ही लंबी है इनके तो बल्ले से सिर्फ चोके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहा मारेंगे शॉट अलफास कमपड़ जाए इस शॉट का वर्नन करने में और इसी के साथ जीत का लक्ष प्राप्ट